दोस्तों मार्केट में काफ़ी सारे थर्मामीटर ऐसे अवेलेबल्स हैं जो कि बुखार नापने के लिए यूज़ किए जाते हैं, मगर उनमें से काफ़ी सारे फेक भी रहते हैं और काफ़ी सारे अच्छे भी रहते हैं। तो दोस्तों आज हम इसी टेक्नोलॉजी के ऊपर बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रिकी, स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel mind game में। तो शुरू करें, चल भाई हो जा शुरू। दोस्तों इस टाइम पे मार्केट में हमारे पास काफ़ी तरह के जो थर्मामीटर होते हैं वो अवेलेबल्स हैं, जिनमें से एक थर्मामीटर रहता है जो कि नॉर्मली होता है, इसको आप लोग देख सकते हो, मगर इस थर्मामीटर का यूज नॉर्मली लोग नहीं कर पाते क्योंकि इसमें पारे की रीडिंग को पढ़ना होता है, इसमें नंबरिंग सिस्टम रहता है और नंबरिंग सिस्टम को ज़्यादातर लोग समझ नहीं पाते क्योंकि पारा जब चढ़ता है तो पारे को देखने के लिए एक एंगल क्रिएट करना पड़ता है, तो वो चीज़ लोगों के लिए पता नहीं होती। और ये वाला थर्मामीटर जो रहता है मार्केट में बहुत ही चीपेस्ट रेट पे मिल जाता है, यानी 50-60 रुपए का नॉर्मली आपको बड़े ही आराम से मिल जाता है। बट सबसे ज़्यादा लोगों की दिक्कत ये रहती है कि लोग बाग इसका वो एंगल नहीं देख पाते हैं, तो मैं आप लोगों को इस थर्मामीटर के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा। अब जो दूसरा थर्मामीटर है हमारे पास में, मैं उसकी बात करने वाला हूं। दूसरा थर्मामीटर जो रहता है वो हमारा थोड़ा डिजिटल टाइप का रहता है। ये रहता है दोस्तों, ये इसका पॉइंटर रहता है, इनको जीभ के नीचे लगाना होता है और फिर ये स्टार्ट होता है इस बटन से। जैसे ही हम इसका ये बटन प्रेस करते हैं इसमें रीडिंग शुरू हो जाती है। इसको जीभ के नीचे कम से कम 2 से 3-4 मिनट तक लगा करके रखना होता है, उसके बाद में ये बुखार हम लोगों को बताता रहता है। और बात करते हैं अब तीसरे थर्मामीटर की। तो दोस्तों तीसरा थर्मामीटर हमारा डिजिटल है जो कि ये रहा। अब दोस्तों ये एक्यूश्योर कंपनी का थर्मामीटर है और बहुत ही डिजिटल क्वालिटी का है। और फिर इसको हम लोग जैसे ही यहाँ से प्रेस करते हैं ये रीडिंग स्टार्ट कर देता है। रीडिंग स्टार्ट करने के बाद में बिल्कुल ही कुछ ही सेकंड में ये अब रेडी हो चुका है। और फिर इसका ये ऊपर वाला बटन जो रहता है इसको यहाँ माथे के पास में ले जा करके हमें प्रेस करना होता है। प्रेस होते ही जस्ट 1 सेकंड में ये आप लोगों को रिजल्ट दिखा देता है। और अभी इसमें 91.4 डिग्री फ़ारेनहाइट टेम्परेचर दिखाया गया, मगर ये मेरा रियल टेम्परेचर नहीं है क्योंकि ये जो थर्मामीटर है एक तो काफ़ी ज़्यादा महंगा भी होता है और दूसरी चीज़ ये है दोस्तों कि यानी इसमें आप लोगों को रीडिंग जो रहता है ये हीट को नापता है। यानी अगर आपको फीवर आ रहा है और बुखार अगर है आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा, तभी आप लोगों को शो करता है। क्लियरली ये चीज़ शो नहीं कर पाता कि यानी आप लोगों को कितना टेम्परेचर है। और दूसरी चीज़ ये है कि ये वाला थर्मामीटर आपको 500 से लेकर के 1000 रुपये तक मिल जाता है। तो यानी मैं आप लोगों को ये सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप लोग ये थर्मामीटर रखिए, क्योंकि घर में अगर आपके किसी को बुखार आता है या कोई भी ऐसी दिक्कत होती है तो उस कंडीशन में अगर आप इस थर्मामीटर को यूज करते हो तो ये वाला थर्मामीटर 100% रिजल्ट नहीं देता है। तो आप लोगों को मैं ये सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोगों के घर में अगर बच्चे हैं या बूढ़े हैं, यानी हर लोगों के घर में ज़रूरत तो रहती है थर्मामीटर की, क्योंकि कभी ना कभी किसी को बुखार तो ज़रूर ही आता है। तो उसके लिए मैं सजेस्ट यही करूंगा कि आप लोगों को ये वाला digital thermometer अपने पास में रखना चाहिए और बस इसको प्रेस करना है। उसके बाद में ये वाला पॉइंटर रहता है, इसको जीभ के नीचे या आप अपनी बगल में यहाँ पे साइड में काख के नीचे दबा सकते हो और दबाने के बाद में आपको 3 से 4 मिनट रखना रहता है और फिर ये अपना काम शुरू कर देता है। और जब इसमें यानी ये टेम्परेचर आप लोगों को बताएगा तो इसमें ब्लिंकिंग होनी स्टार्ट हो जाती है और ये टिंग टिंग की आवाज़ निकालता है। निकालने के बाद में आप लोग इसमें देख सकते हो बड़े ही आराम से इसमें रीडिंग्स आती रहती हैं। और जैसे ही ये मेरे हाथ में अभी थोड़ी देर में अपने आप ही ब्लिंकिंग करेगा और फिर यहाँ का मौसम का टेम्परेचर जो है बता देगा। आप लोगों ने देख लिया होगा, ये आप लोग देख सकते हो इसमें की रीडिंग एरर दिखा रहा है क्योंकि ये अभी हम लोगों ने मुंह में लगाया ही नहीं है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही और मैं यही सजेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप लोगों को अपने घर के यूज के लिए थर्मामीटर लेना है तो आप ये वाला थर्मामीटर ले सकते हो, बहुत ही सेफ रहता है और हर एक कोई यूज कर सकता है इसे, इसमें कोई भी प्रॉब्लम्स होती नहीं है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना। मेरे चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। और एक और बात दोस्तों, ये वाला थर्मामीटर जो है काफी चीपेस्ट भी है, ज्यादा महंगा नहीं मिलता। आप लोगों को नॉर्मली 200-250 रुपए तक बड़े आराम से मार्केट में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। Thank you very much.